Hello guys, this is Ritu and welcome to Teaching and Learning. आज हम हम आपके लिए ASSESSMENT FOR LEARNING का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो exam में आता ही आता है और कल आपके लिए 12 नंबर वो पक्के कर सकता है। आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर में देखा होगा कि ये वाला क्वेश्चन तीनों साल आया है और ये थोड़ा सा ट्रिकी होता है क्योंकि बच्चों को ब्लूप्रिंट बनाने में बहुत प्रॉब्लम आती है। तो मैं ये सारा क्वेश्चन आपके लिए प्रिपेयर कर कर लाई हूँ, या आप इजीली exam में ऐसे ही राइट कर सकते हैं, चाहे तो आप रट लीजिए या समझ लीजिए या पढ़ लीजिए, और आप इसे exam में लिख कर आएंगे तो आपके 12 नंबर पक्के हैं। आपको मेहनत नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करना है, आपको बस ये ऐसे एज इट इज़ पढ़कर exam में लिख कर आना है। तो Achievement Test को बनाने से पहले हमें उसका अर्थ और परिभाषा लिखना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि मैंने लिखा हुआ है, आप इसे यहीं से पढ़कर देख सकते हैं। उसके बाद इसके स्टेप्स हो जाते हैं कि उसका निर्माण करने से पहले, कंस्ट्रक्ट करने से पहले Achievement Test को कौन से स्टेप हमें फॉलो करने होते हैं। तो ये हमारे स्टेप्स हो गए हैं। आफ्टर स्टेप्स आप ये नोट डाउन कर सकते हैं, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद हमारा आता है स्टेप्स को एक एक करके ओपन करना कि फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, प्लानिंग में हम क्या चीज़ें करते हैं। प्लानिंग में हम पहले जो हमारे उद्देश्य हैं उनको निर्धारित करते हैं, ऑब्जेक्टिव को, जिस ऑब्जेक्टिव को हमें फुलफिल करना है। उसके बाद हम ज्ञानात्मक, क्रियात्मक, भावात्मक पक्षों को निर्धारित करते हैं, फिर उन्हें वेटेज देते हैं, उन्हें फिर प्रतिशत में डिवाइड करते हैं, और इन सबको जब एक ही चार्ट में हमें हम प्रदर्शित करते हैं तो उसे ब्लूप्रिंट कहते हैं। तो इस तरीके से हमने एक एक करके ये चारों स्टेप्स को ओपन किया हुआ है। ये चारों स्टेप्स को ओपन किया है, यहाँ तक वो चारों स्टेप्स एंड हो गया। लास्ट में हम उसको टाइप करने के लिए, उसको प्रिंट करने के लिए दे देते हैं अपने Achievement Test को। फिर यहाँ से हमारे Achievement Test का स्टार्ट हो गया है। Achievement Test स्टार्ट करने से पहले हमने ब्लूप्रिंट का अर्थ समझना ज़रूरी है। तो ये ब्लूप्रिंट का अर्थ हो जाएगा, परिभाषा हो जाएगी। उसके बाद ये हमारा स्टार्ट हो गया है। ये सामाजिक विज्ञान का हमारा ब्लूप्रिंट है, एट्थ क्लास के लिए 20 नंबर का 35 मिनट की इसकी अवधि है। ये पहला उद्देश्य के अनुरूप अंक भार, उसके बाद इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया है हमने यहाँ पर। उसके बाद हमारा आ जाता है विषय अनुरूप अंक भार, विषय प्रकरण के आधार पर उनको अंक भार देना। उसके बाद यहाँ पर इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया है। फिर हमारा आ जाता है प्रश्नानुसार अंक भार, मतलब कौन-कौन से टाइप के हमने प्रश्न बनाए हैं और उन कितने प्रश्न बनाए हैं, प्रश्नों को कितना अंक दिया है।
इस तरीके से ये उसकी टेबल है। उसके बाद इसको थोड़ा सा यहाँ पे डिफाइन कर दिया कि इसमें क्या-क्या होता है। लास्ट में हमारा आ जाता है ब्लूप्रिंट, जिसमें हम ये तीनों ही जो हमने चार्ट बनाए उनको एक साथ एक ही चार्ट में प्रदर्शित करते हैं। जैसे उद्देश्य, उद्देश्य हमारे यहाँ राइट डाउन है, फिर प्रश्नों की संख्या, प्रश्न हमारे यहाँ है, वस्तुनिष्ठ, अति लघु, लघु, निबंध, ज्ञानात्मक के चारों, फिर बोध के चारों, फिर प्रयोग के चारों। प्रकरण हमारे इधर राइट डाउन है। कोष्टक के अंदर हमारे अंक हैं और कोष्टक के बाहर हमारी संख्या है। तो दो क्वेश्चन हो गए, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का है, तो दो क्वेश्चन दो अंक हो गए। यहाँ पे एक क्वेश्चन है, अंक दो नंबर है, तो एक क्वेश्चन दो नंबर का हो गया, यानी कि दो नंबर का क्वेश्चन। एक क्वेश्चन है, लघु उत्तरीय तीन नंबर का, तीन अंक हो गए। तो इस तरीके से तीन दो पाँच और ये दो सात, तो ये सात अंक हो गए हमारे। इस तरीके से ये पूरा ब्लूप्रिंट बनाया है। और हमारा जो हमने पूर्णांक रखा था वो बीस नंबर था, ये बीस नंबर आ गया। ऐसे जोड़ने पर भी बीस होना चाहिए और ऐसे भी हमारा ये बीस आना चाहिए, तो हमारा बीस आ गया। इसके बाद हमने थोड़ा सा इसके बारे में एक्सप्लेन कर दिया है और यही हमारा आंसर फिनिश हो जाता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप इस आंसर को ऐसे ही राइट करके आइएगा, it is very important. Hope करती हूँ गाइज आपको ये हेल्पफुल लगा होगा और आपके exam में ये आएगा ही आएगा। आप इसे प्रिपेयर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल था आप लोगों के लिए। चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So bye.